Hello friends, legal and social awareness के एक और एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं karim ahmad siddiqui advocate। मेरे कई व्यूवर्स और सब्सक्राइबर के द्वारा एक सवाल अक्सर पूछा जाता है कि न्यायालय के द्वारा तलबी आदेश पारित कर दिए जाने के बाद भी क्या कंप्लेन को वापस लिया जा सकता है? आपको पता है कि जब किसी व्यक्ति के विरुद्ध न्यायालय में कोई परिवाद केस कर दिया जाता है तो न्यायालय आगे चल के उस केस में उस व्यक्ति को के विरुद्ध अगर प्राइमा फेसाई ऑफेंस पाती है तो तलबी आदेश यानी सम्मन जारी करने का आदेश पारित कर देती है। तो सम्मन जारी करने का आदेश, जिसको तलबी आदेश बोलते हैं, यानी तलब करने का आदेश, तो उस आदेश के बाद भी क्या कंप्लेन को विड्रॉ किया जा सकता है? तो आज किस एपिसोड में देखेंगे कंप्लेन दाखिल करने से लेकर तलबी आदेश तक की कितनी स्टेजेज होती हैं और तलबी आदेश पारित कर दिए जाने के बाद क्या कंप्लेंट को विड्रॉ करने का प्रोविजन है, वो कौन से केसेस हैं जिनमें कंप्लेंट विड्रॉ की जा सकती है या नहीं की जा सकती है, इस बारे में आज बातचीत करने जा रहा हूं। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर आप जूनियर एडवोकेट हैं, आपने अभी प्रैक्टिस शुरू की है तो भी ये जानकारी आपके काम आएगी। अगर आप किसी जुडिशरी के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपको देखना चाहिए। अगर आपका इस तरीके का कोई केस कोर्ट में चल रहा है तो भी ये वीडियो आपके लिए है। तो साथियों जुड़े आखिरी तक, देखते हैं कि संबंध में कानूनी जानकारी क्या है। मैंने इससे पहले भी अपने कई वीडियो आपको बताया है कि अगर किसी व्यक्ति के साथ कोई आपराधिक घटना हो जाती है तो कार्रवाई शुरू करने के लिए दो रास्ते होते हैं। अगर उस व्यक्ति के साथ कोई संज्ञेय अपराध कारित किया गया है तो वो सीधा थाने जाकर के फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट दर्ज करा सकता है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की धारा 154 के तहत। अगर वो थाने में एफआईआर दर्ज नहीं कराना चाहता या थाने में एफआईआर उसकी दर्ज नहीं की जाती तो फिर वो कोर्ट में सीधा कंप्लेंट केस भी कर सकता है। कंप्लेंट केस के लिए चाहे कॉग्निजेबल ऑफेंस हो चाहे नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस हो, इसके बीच में एक सौ छप्पन तीन का प्रोविजन भी है, न्यायालय के माध्यम से एफआईआर कराने के लिए भी वो दे सकता है। उसके संबंध में भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप देख सकते हैं। तो किसी व्यक्ति के द्वारा जब कोर्ट में सेक्शन टू डी CrpC के तहत परिवाद दाखिल किया जाता है तो मजिस्ट्रेट को सेक्शन 191 ए CrpC के तहत कॉग्निजेंस लेने का पावर है। आप समझ लीजिए 190 ब्रैकेट में 1 फिर ब्रैकेट में, इसके तहत मजिस्ट्रेट उस कंप्लेंट पर कॉग्निजेंस लेता है। कॉग्निजेंस लेने के बाद सेक्शन 200 CrpC के तहत उस व्यक्ति की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करता है जिस व्यक्ति ने कंप्लेंट दाखिल की है। फिर 202 CrpC के तहत उस घटना से संबंधित जो विटनेसेस हैं उन विटनेसेस के स्टेटमेंट रिकॉर्ड होते हैं कोर्ट में। इन दोनों के स्टेटमेंट रिकॉर्ड होने के बाद अगर कोई डॉक्यूमेंट एविडेंसेस हैं तो वो भी दाखिल किए जा सकते हैं। फिर मजिस्ट्रेट के समक्ष आर्गुमेंट होता है कि एक्यूज्ड को सम्मन किया जाए कि ना किया जाए। आर्गुमेंट सुनने के बाद अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि प्राइमा फेसी ऑफेंस मेड आउट हो रहा है, जिन व्यक्तियों को आरोपी बनाया गया है एक या एक से ज़्यादा, तो फिर मजिस्ट्रेट तलबी आदेश पारित कर देते हैं, यानी summoning order. मजिस्ट्रेट के द्वारा सम्मन ऑर्डर पारित कर दिया जाता है कि आप आइए, आपको फला फला अपराध के विचारण के लिए न्यायालय में तलब किया जाता है। इस आदेश के बाद अभियुक्त के पास और क्या लीगल रास्ते हैं उसके बारे में फिर हम किसी और वीडियो में बातचीत करेंगे। आज जो मेन सवाल था कि न्यायालय के द्वारा तलबी आदेश पारित किए जाने के बाद भी क्या कंप्लेंट को वापस लिया जा सकता है, तो अब देखते हैं कि इस संबंध में आगे कानून क्या कहता है। साथियों, यहां पर यह बात बताना बहुत जरूरी है कि ट्रायल चार तरीके के होते हैं। डिटेल में किसी और वीडियो में बातचीत करेंगे। मैं यहां पे ब्रीफ में आपको बता दूं, session trial, warrant trial, summon trial और sammary trial. Summon trial के जो प्रोविजन हैं वो criminal procedure code के चैप्टर 20 में सेक्शन 251 से लेकर के सेक्शन 259 तक दिया गया है। तो इसी ट्रायल से संबंधित जो अपराध होते हैं उन अपराधों की कंप्लेंट को तो वापस लिया जा सकता है, अन्यथा जो warrant trial, session trial वगैरह की जो कंप्लेंट होती हैं उनको वापस नहीं लिया जा सकता। हालांकि session trial की अगर कंप्लेंट भी दाखिल की गई है तो session trial की कंप्लेंट स्टेट केस में कन्वर्ट हो जाती है। अब सम, summon trial के जो केसेस होते हैं 251 से लेकर 259 crpc के तहत चैप्टर 20 में जिनका ट्रायल होता है, उसमें एक धारा है 257 जिसमें कहा गया है Withdrawal of Complaint, परिवाद को वापस लेना। तो परिवाद को वापस लेने के लिए तलबी आदेश हो या ना हो, इसमें इस तरीके की कोई कंडीशन नहीं दी गई है। जिस व्यक्ति ने परिवाद दाखिल किया है, जिसके विरुद्ध दाखिल किया है, अगर उस व्यक्ति का यानी परिवादी का अभियुक्तों के साथ किसी तरीके का कोई सेटलमेंट हो जाता है, कंप्रोमाइज हो जाता है, या वो किसी और कारण से अपने परिवाद को आगे नहीं बढ़ाना चाहता है, तो 257 crpc के तहत वो न्यायालय में अपनी कंप्लेंट को विड्रॉ करने की एप्लीकेशन दे सकता है। और summon trial के केस में मजिस्ट्रेट उसको, इस कंप्लेनेंट की इस एप्लीकेशन पर विड्रॉ करने का आदेश पारित कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों तलबी आदेश के बाद कंप्लेंट को विड्रॉ करने के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। मैं समझता हूं कि जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। जानकारी कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। चलते चलते वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें और बेल बटन को हिट करके ऑल पे सेट कर दें। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून के कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए देखते रहें legal and social awareness.